युगाधिदेव आदिनाथ परमात्मा के चरणों में कोटिश नमन। गिरनार मंडन नेमिनाथ प्रभु के चरणों में कोटिश नमन। चरम तीर्थाधिपति भगवान महावीर स्वामी के चरणों में कोटिश नमन। अनंत लब्धि निदान गौतम स्वामी जी महाराज के चरणों में कोटिश नमन। युग प्रधान युग पुरुष चारों दादा गुरुदेव के चरणों में कोटिश नमन। KHARTAR गच्छाधिपति स्वर्गीय आचार्य भगवान श्रीमद आनंद उदय महोदय सागर सूरी महाराज के चरणों में कोटिश नमन। मम जीवन उदारक पूजा आचार्य देव के चरणों में कोटिश नमन। पाठ पर विराजित उपाध्याय भगवंतों के चरणों में कोटिश नमन। रत्नादिक मुनि भगवंतों के चरणों में कोटिश नमन। सरल स्वभावी मुनि भगवंत साध्वी जी महाराज, धर्म प्रेमी भाइयों एवं माता। जब जयपुर में थे तब सुना था नव्वाणु यात्रा। अनायास ही योग बनते बनते इस यात्रा तक पहुंच गए। परंतु जो शब्द यात्रा का समझ आता है उसको एक छोटे से घटनाक्रम से समझने का हम प्रयास करेंगे। हम कल्पना करें कि हम एक पथिक के रूप में, एक मुसाफिर के रूप में एक बंजर भूमि पर आकर खड़े हैं, जहां पर नीरव शांति है, किसी प्रकार से कोई हलन चलन कुछ भी नहीं है, और इधर उधर देखते हैं तो हमें कुछ दिखाई नहीं देता, परंतु कुछ दूरी पर हमारी दृष्टि को कुछ लंबे समय के लिए रखते हैं तो एक पर्वत और पर्वत के ऊपर से धुआं निकलता हुआ हमें दिखाई देता है। बस उसी को मंजिल ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ते चले जाते हैं। कुछ दूरी हम जंगा बल के माध्यम से तय करते चले जाते हैं और मध्य में हमें एक लाठी की प्राप्ति होती है। काफी दूरी चलने के बाद पांव थके हुए रहते हैं, लाठी का सहारा समझ आता है, लाठी को स्वीकार लेते हैं, लाठी को हाथ में ले लेते हैं और उस लाठी के सहारे कुछ और दूरी हम तय करते चले जाते हैं। तय करते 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 कि जहां पाँव के बल से चले, उसके बाद लाठी के बल से चले और कुछ दूरी तय करते करते हमें एक वहां साइकिल नजर आ जाती है। और साइकिल जैसे ही नजर आती है, पूर्वकृत संस्कार और अपने आप हमारा काम, हमारा माइंड, हमारा दिमाग काम करने लग जाता है। साइकिल पर सवार हो जाते हैं, पेडल पे पेडल मारते, पेडल पे पेडल मारते मारते और उसी दिशा में कि जिस दिशा में वह पर्वत है और वहां से धुआं उठता हुआ आपको हमको दिखाई दे रहा है, उसी दिशा को ध्यान में रखते हुए हम आगे गति करते चले जाते हैं। इतने में कुछ महीने व्यतीत हो जाते हैं साइकिल पर सवारी करते करते और हमें वहां कुछ आगे एक घोड़ा दिख जाता है। क्या करते हैं?
साइकिल को विराम दे देते हैं और घोड़े की सवारी कर लेते हैं। और जैसे ही घोड़े की सवारी करते हैं, लगाम कसते हैं, गति तीव्र हो जाती है और तीव्र गति से उसी लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए हम आगे गति करते चले जाते हैं। परंतु घोड़ा भी काफ़ी लंबे समय से चलते चलते थक जाता है और वो किसी प्रकार से अपनी स्वीकृति नहीं देता कि अब मैं आपको आपके साथ आगे बढ़ूंगा। परंतु पुण्य का योग ऐसा रहता है, घोड़े की सवारी उतरने के बाद कुछ दूरी चलते हैं और हमें एक मोटरसाइकिल मिल जाती है कि पूर्व की अपेक्षा से कुछ सुंदर पुण्य उदय में आता है, मोटरसाइकिल की प्राप्ति हो जाती है। वहां पर घोड़े की अपेक्षा से गति भी ज्यादा, यात्रा करने में हमें आनंद मजा भी ज्यादा और साथ ही साथ विभिन्न प्रकार के क्रियाकलाप करने में, अर्थात बाइक हाथ में रहती है तो विभिन्न प्रकार से उसको दाएं से बाएं, बाएं से दाएं करने में हमारी मानसिकता रहती है। परंतु फिर भी बाइक पर सवार होते होते हम कहीं पर भी उस पर्वत से उठता हुआ धुआं, उसकी ओर ही हम गति करते चले जाते हैं। और यह करते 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 विशेष पुण्य का उदय आता है कि वहां पर चार पहिए वाली लेटेस्ट मॉडल वाली एसयूवी आपको दिख जाती है। और जैसे ही वह विकल्प मिलता है, बाइक से हम उतर जाते हैं और कार में सवार हो जाते हैं। और जैसे ही कार में विराजते हैं, बैठते हैं, वहाँ का वातावरण, वहाँ का एम्बियंस, वहाँ की सुविधाएं कि बटन दबाया गाड़ी चालू, टैंक भी फुल इशारा कर रही है, नया नया लेटेस्ट से लेटेस्ट म्यूजिक सिस्टम उसमें लगा है और विशेष कुछ प्रयत्न भी नहीं करना पड़े, ऑटो मोड उसमें है। और जो कुशन वाली कुर्सी थी वो इतनी आरामदायक थी कि विभिन्न प्रकार की यात्रा, जहां पैदल चले, लाठी के सहारे चले, फिर साइकिल पर चले, फिर घोड़े पर चले और फिर बाइक पर चले, परंतु कार में बैठकर अब ऑटो मोड में गति करना, अब बस वो गति करते गए, करते गए, करते गए और कुछ समय के बाद एक बीप बजी और उसने संकेत दिया, उसने यह इशारा किया, fuel is low, low fuel होने वाला है। अब जैसे ही वो घंटी बजती है, आप और हम सावधान हो जाते हैं, सावचेत हो जाते हैं, इधर उधर देखते हैं कि वो पर्वत कहाँ है और वहां से उठने वाला धुआं कहाँ है। कि जब जब हम जहां जहां पर जिस भी सहारे से सवारी कर रहे थे, यात्रा कर रहे थे, वहां पर हमने समय समय पर आंकलन किया कि वो पर्वत और वो धुआं हम कहीं नहीं चुके, परंतु कार में बैठने के बाद, वहां के साधन सुविधा मिलने के बाद, वहां का लग्जूरियस लाइफ जीने के बाद हमने यात्रा तो कर ली, कचास गति भी कर ली, परंतु वो पर्वत और पर्वत से उठने वाला धुआं हम चूक गए और लो फ्यूल हुआ, और कुछ समय के बाद गाड़ी रुकती है और हम फिर उस विराम, उस बंजर भूमि पर आकर खड़े हो जाते हैं। और फिर वही कि पाँव के बल यात्रा, कुछ दूर तय, कुछ दूरी तय की, फिर लाठी के बल यात्रा, फिर कुछ और दूरी तय की साइकिल के बल से यात्रा, फिर वही घोड़ा, वही बाइक और फिर, फिर लग्जरी कार। मगर याद नहीं रहता, लग्जरी कार तो मिल जाती है, लग्जरी कार का उपयोग करते समय जो भूल हमने पहले की थी वो इस समय याद नहीं रहती। वैसे ही हमारी वृत्ति भी है ना कि किसी के द्वारा कुछ गलती की जाए तो हम उसको याद नहीं रखते, कि हमारे द्वारा की गई भूल उसको हम याद नहीं रखते। तो यही इस दृष्टांत के माध्यम से शास्त्रकार भगवंत आपको हमको यही समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि योग मिलने के बाद जो उसका सदुपयोग न करे वो चाहे कितनी ही गति कर दे, उसको यात्रा का संबोधन नहीं दिया जा सकता। योग मिलने के बाद जो उसका सदुपयोग कर ले, उसके बाद कदाच एक इंच या एक सूत भर जितनी भी उसकी गति हो जाए तो वो यात्रा कहलाती है। और यही यात्रा सहजानंदी नव्वाणु यात्रा का आलंबन आपको मिला, अध्यात्म योगी उपाध्याय भगवंतों का आपको सानिध्य मिला, मुनि भगवंतों का आपको सानिध्य मिला, साध्वी जी भगवंतों का आपको सानिध्य मिला कि आज कृतज्ञता ज्ञापित करना भी है, साथ ही साथ अपने आप को एसेस भी करना है, अपने आप को एनालाइज भी करना है, क्योंकि कुछ कल रवाना हो चुके हैं, कुछ कल हो जाएंगे और कुछ आज भी हो जाएंगे, परंतु यहाँ से जाने के बाद हमारी यात्रा शुरू हुई या न हुई, ये सबसे बड़ा प्रश्न रह जाएगा। क्योंकि अभी विनती हो चुकी है, लगभग दो तीन साल के बाद उपाध्याय भगवान निश्चित यहाँ पधारेंगे पुनः निश्रा प्रदान करने के लिए आपको, परंतु निश्चित निश्चित अब की बार लेट नहीं आएंगे। उसी प्रकार से कि जीव जब वापस पुनः उस बंजर भूमि पर पहुंचता है, अर्थात व्यवहार राशि में आता है, विभिन्न प्रकार की पर्यायों से गुजरते गुजरते एक इंद्रिय, बेइंद्रिय, तेइंद्रिय, चौरिंद्रिय, पंचेंद्रिय तक पहुंचता है, यानी वो विभिन्न प्रकार के आलम्बन अर्थात लाठी, साइकिल, घोड़ा और बाइक, और उसके बाद कार जैसा ये मानव भव, साधन सुविधा, संपूर्ण पंचेंद्रियपना, संगी और साथ में साथ में तारक तत्वों की प्राप्ति।
कि देव गुरु धर्म तीनों की प्राप्ति, और उसमें भी सुपीरियर क्वालिटी वाला पुण्य का उदय की ये सब प्राप्ति होने के बाद धर्म करने की रुचि आप में रही। जैसे काफ़ी दिनों से जो दो तीन दिन बार मैं सुना हूँ, 800 करोड़ की आबादी, 800 जने, literally superior quality, prime quality वाला पुण्य का उदय आपका चल रहा है। तो इस यात्रा करते करते हमें यही आंकलन करना है कि हम इस यात्रा से क्या-क्या लेकर जा सकते हैं, क्या हमारे जीवन में बढ़ा सकते हैं। तो शास्त्रकार भगवान सबसे पहला बिंदु बताते हैं कि इस यात्रा के माध्यम से जो एक अनिवार्य तत्व है, अनिवार्य तत्व है सिद्धि का, मोक्ष का, आत्मिक सुख के अनुभव करने का, सहजानंदी बनने का, वो है पुण्य। और इस यात्रा के माध्यम से हमें यह आंकलन करना है कि हमने हमारा पुण्य बढ़ाया या ना बढ़ाया। परंतु इस पर आगे बढ़ने से पहले आपसे पूछना चाहूंगा कि पुण्य के उदय में आपको रुचि है या पुण्य के बंध में आपको रुचि है। उदय की परिभाषा भी देता हूं। उदय अर्थात साधन सुविधा मिल जाना, आप जैसा चाहते हो वैसा पहनने को, खाने को, ओढ़ने को, बिछाने को, चलने को, फिरने को मिल जाना, ये पुण्य का उदय। और पुण्य का बंध, शुभ क्रियाओं में अपने चित्त को लगा देना, शुभ अनुष्ठानों का सेवन करना, जिसके माध्यम से हमारे अध्यात्म की यात्रा प्रारंभ हो जाए और हमें अपने सिद्ध अवस्था तक पहुंचा दे। हमको क्या पसंद आता है कि ऊपर गिरनार में नेमीनाथ के परिसर में जब कल परसों बैठे थे, तब किसी महानुभाव ने बताया कि यहाँ पर नेटवर्क नहीं मिलता है। किसको उसको लेकर फ्रस्ट्रेशन हुई? नहीं हुई। मगर जिस महानुभाव से मेरा संपर्क हुआ उसे फ्रस्ट्रेशन हुई थी, पता नहीं क्यों। बस यही कि पुण्य के बंध के निमित्तों में हम पुण्य का उदय की मानसिकता के साथ जो जुड़ जाते हैं, तो ऐसे निमित्तों के साथ हमें जुड़ना नहीं है कि पुण्य का उदय तो लोढ़ा परिवार को भी मिला। पुण्य का उदय से चंचल लक्ष्मी का योग जिन जिन लाभार्थियों ने लिया लाभ उनको भी मिला, परंतु उनको सन्मति, सही मार्गदर्शन, सत प्रेरणा समय समय पर मिलती रही। उस पुण्य से प्राप्त लक्ष्मी का उन्होंने सदुपयोग किया और पुण्य का बंद कर लिया। क्योंकि पुण्य का उदय संसार में सभी जीवों को रुचिकर लगता है, पसंद आता है, परंतु पुण्य के बंध में जिसकी रुचि होती है, शास्त्रकार भगवंत उसे सम्यक्त्वी भी कहते हैं। क्योंकि चोर को भी पुण्य का उदय अच्छा लगता है, तभी वो चोरी करता है और पकड़ा नहीं जाता, परंतु पुण्य का बंध ही ऐसा कार्यकारी तत्व बनता है कि जिसके माध्यम से जीव अपनी सिद्धत्व की यात्रा के लिए अग्रसर होते चले जाता है। तो इस नव्वाणु यात्रा के माध्यम से हमें यह आंकलन करना है कि हमें हमारे जीवन में हमारी रुचि पुण्य के उदय की ओर बढ़ी या पुण्य के बंद की ओर बढ़ी। और इससे विशेष समझना हो कि पुण्य का उदय और पुण्य के बंद में तफावत या भेद क्या है। इमेजिन करो कि आप एक ट्रेन में सवार हो और आपको एक डब्बा दिया गया जिसमें 50 पेड़े हैं और आपसे निवेदन किया गया कि जितना आपको वापरना है आप वापर सकते हो, कोई बंदिश नहीं है, कोई बाधा नहीं है, आपका वापरने का पूरा हो जाए तो फिर जितने पेड़े बच जाएं उनको अपने आसपास जो हैं उनको बांट देना। और बांटने के बाद जब अगला स्टेशन जैसे ही आप पहुंचेंगे तो आपको जितने आपने बांटे हैं उसके 10 गुना पेड़े आपको वापस दे दिए जाएंगे। बताइए आप क्या करेंगे? या तो 50 के 50 खा लोगे तो भी ठीक है, अगर वैसा कुछ नहीं कहे खा कर पाए, 5 10 15 वापर लिए खा लिए, जितने बचे उनको बांटोगे नहीं बांटोगे? बांटोगे। अब आज प्रसंग और क्या है, और क्या बचा है? तपस्वियों का बहुमान और लाभार्थी का बहुमान और मुझे भी कुछ कहना है। फिर उद्गार यात्रियों के बराबर, शाम को विशेष भक्ति, और कुछ नहीं, क्योंकि पुण्य की बात चल रही है। फिर वो तो अगर नहीं भी कहेंगे तो हो जाएगा, मगर अभी चौगड़िया सही नहीं है उसको करने का। तो यही कि जिस प्रकार से आपको पेड़े मिले और आपसे निवेदन कर दिया गया जितने आपको वापरना है वापर लेना, जितने बच जाए उसको बांट देना, तो सब बांटने की मानसिकता वाले सब हैं जितने बैठे हैं, बांट दोगे। अब पेड़े को हटा देते हैं और आपके द्वारा जो प्राप्त किया गया समय है उसको यहां ले आते हैं कि जितना समय आपने अपने लिए निवेश किया था वो तो ठीक है, परंतु कितना समय आपने अपने लिए निवेश किया, क्योंकि जितना समय आपने अपने लिए निवेश किया वो 10 गुना होकर आपको अध्यात्म की यात्रा के लिए उपयोगी वापस पुनः पुनः ऐसे निमित्तों के साथ जोड़ेगा कि जिससे आपकी अध्यात्म की यात्रा उत्तरोत्तर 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 विकसित ही होने वाली है। कहीं पर भी उसमें विराम या पतन का कोई प्रश्न चिन्ह ही खड़ा नहीं रह सकता कि लोढ़ा परिवार ने भी जितना मिला था संपत्ति, जितना वापरना था, घर परिवार में लगना था, लगा लिया, परंतु जितने भी लाभार्थी परिवार हैं, जिन्होंने भी अपनी शक्ति के अनुसार जो यहाँ पर लाभ लिया है, उन्होंने उन पेड़ों को जिस प्रकार से बांटते गए उस प्रकार से अपनी संपत्ति को भी बांटने का प्रयास किया और पुण्यानुबंधी पुण्य का बंध किया, जिससे उनकी अध्यात्म की यात्रा निश्चित ही फलीभूत होगी। और दूसरा जो पदार्थ कि जो इस यात्रा के सहजानंदी नव्वाणु यात्रा के माध्यम से आप बढ़ा सकते हैं, उसको शास्त्रकार भगवंत फरमाते हैं कि आप प्रेम बढ़ा सकते हैं। क्या बढ़ा सकते हैं? नेमिनाथ के दर्शन लगभग सभी ने किए जितने यहाँ विराजमान हैं। उनके जीवन में गिरनार आने का कारण क्या बना? गिरनार आने का कारण क्या बना? हम्म? जीवों के प्रति जो प्रेम के भाव थे उनके भीतर वो उमड़ने लगे और उसी कारण से नेमिनाथ अपने रथ को फेर कर गिरनार की ओर, सहसावन की ओर आगे बढ़ गए और वहां पर संयम के साथ जुड़ गए। तो हमारे, हमें भी यही आंकलन करना है कि हमारे जीवन में भी हम, हम कितने अंश में, कितनी मात्रा में जीवों के प्रेम के साथ जुड़े हैं, जीवों के प्रेम का विस्तार हमने किया है। और तभी हमारा ये आंकलन होगा कि सहजानंदी नव्वाणु यात्रा में मैंने कितना मेरा विकास किया है। और तीसरा पदार्थ जो आप बढ़ा सकते हो, बढ़ाया भी है, मैंने खुद अपनी आंखों से निहारा है, प्रसन्नता। कि जिन शासन का एक अमू अभूतपूर्व लॉ है, नियम है कि जिन शासन में खंडित साधना चल सकती है, जिन शासन में खंडित साधना चल सकती है, परंतु जिन शासन में खंडित समाधि या खंडित प्रसन्नता कहीं पर भी स्वीकार नहीं है कि छठ की यात्रा के भाव से कई छोटे-छोटे बालक बालिकाएं आगे बढ़ रहे, बढ़ रहे, बढ़ रहे हैं, परंतु दो तीन यात्रा के बाद कुछ कम हो गया, परंतु उनकी प्रसन्नता कहीं पर भंग नहीं हुई। आज पारना किया, कल वापस अटेम्प्ट लूंगी, कल वापस अटेम्प्ट लूंगा। ये जो उनकी प्रसन्नता थी वो वास्तविकता में देखने योग्य और अपने जीवन में आचरण करने योग्य कि कहीं पर भी कि साधना कदाच खंडित भी हो गई, जिस योग को लेकर मैं आगे बढ़ रहा था वो पूर्ण नहीं कर पाया, परंतु पुनः उसमें अटेम्प्ट लेने की जो मानसिकता थी वो कहीं पर भी न्यून नहीं हो पाई। और यही कि अपनी प्रसन्नता को भी आप सतत सतत यहाँ से बढ़ाते हुए आगे बढ़ सकते हैं। और चौथा जो बिंदु कि जिसको आप बढ़ा सकते हैं और लगभग सभी ने बढ़ाया ही होगा, वो है पवित्रता। कि सबके जीवन में परमात्मा के शासन के मौलिक सिद्धांतों को स्थापना करने के लिए मुनि भगवंतों ने, उपाध्याय भगवंतों ने आपको उचित मार्गदर्शन समय समय पर दिया ही है, परंतु ध्यान रखना जीवन में पवित्रता बहुत महत्वपूर्ण रहती है और जीवन में पवित्रता को भंग करने वाला जो तत्व रहता है वो है पाप। और पाप की शुरुआत कहाँ से होती है?
कि योग की प्राप्ति आपको हमको ही मन, वचन और काया। अब हमें यह समझना है कि पाप प्रारंभ कहां से होता है, कहां से होता है? पाप सबसे पहले मन से होता है, दूसरे में वो वचन से उच्चरित होता है और तीसरे में काया से वो संपादित हो जाता है। और वही कि जितने जितने यात्री यहाँ आए हैं या जितने जितने कल माहौल महोत्सव के निमित्त से यहाँ आए हैं, कहीं ना कहीं धर्म करने आए। और धर्म का प्रारंभ कहाँ से होता है? योग वही तीन, मन, वचन और काया, कि पाप मन से पहले, दूसरे वचन से और तीसरे काया से, परंतु धर्म का क्रम कौन सा? कौन सा? धर्म पहले मन से होगा, काया से होगा? कि जितने नव्वाणु में यात्री थे, जितना परिश्रम, जितना पुरुषार्थ आप लोगों ने किया है, सर्वप्रथम तो यह है कि घर बार सबसे अलग होकर गिरनार में लाकर अपनी काया को छोड़ दिया। यात्रा होगी नहीं होगी, परंतु सद वातावरण में लाकर अपनी काया को छोड़ दिया। और काया को छोड़ने के बाद परमात्मा के वचन गुरु भगवंतों के मुख से आपको मिले और उससे आपका मन परिवर्तित हुआ और आपके जीवन में धर्म का प्रादुर्भाव हुआ। और धर्म का प्रादुर्भाव होते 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 आपके जीवन में भी उन धर्म की स्थापना हो गई और कहीं ना कहीं वो धर्म की जैसे ही स्थापना हुई, आपके जीवन में पवित्रता बढ़ते चले गई। और ये तारक शासन मिलने के बाद आप जितना चाहें अपने जीवन में पवित्रता को बढ़ा सकते हैं। तो निश्चित इस नव्वाणु के माध्यम से आपने भी अपनी पवित्रता को बढ़ाने का पूर्ण पूर्ण प्रयास किया होगा। और अंतिम चरण में और सबसे महत्वपूर्ण कि जिसको बढ़ाना अनिवार्य है वो है पात्रता। क्या है? पात्रता को आपको अपने जीवन में निश्चित बढ़ाना है, क्योंकि art of living, standard of living हम सब चाहते हैं, न जाने कहाँ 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 नहीं जाते हैं, परंतु परमात्मा की फिलॉसफी से अगर हमने आर्ट ऑफ लिविंग सीख लिया तो यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ हमें जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और ये पात्रता का विकास होना जीवों को उत्तम निमित्तों की प्राप्ति कराता है। और पात्रता का विकास आपका होते गया तो निश्चित जो यात्रा करते करते पुनः वापस वो कार अगर मिल जाए तो कहीं वो पर्वत और वो धुआं हम चूकेंगे नहीं कि जिस प्रकार से पर्वत की चढ़ाई करते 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 केंद्र में एक ही रहता है कि नेमिनाथ के दर्शन करने हैं, और उस नेमिनाथ के दर्शन के लक्ष्य से जो भी यात्री निकलता है, देर या सवेर, निश्चित नेमिनाथ के दर्शन कर कर ही लौटता है। वैसे ही अनादिकाल से हमारी चली आ रही है यात्रा, अनंत की जो यात्रा है उसका अंत लाने के लिए ऐसे परिबलों का सेवन और ऐसे परिबलों का असेसमेंट करना है कि हमने इस नव्वाणु यात्रा करते करते हमारा पुण्य बढ़ाया है, हमारा प्रेम बढ़ा है, तीसरे में हमारी प्रसन्नता बढ़ी है या नहीं बढ़ी है, चतुर्थ में हमारी पवित्रता बढ़ी है या नहीं बढ़ी है, और पांचवें में हमें हमारी पात्रता का निश्चित विकास ही करना है। और ये पात्रता का विकास होगा, पुनः पुनः ऐसे आलंबन आपको निश्चित ही प्राप्त होंगे, और नहीं तो हमारी गति कैसी होगी। तो एक छोटे से दृष्टांत से अपना वक्तव्य पूर्ण करूंगा कि एक बार सरदार जी थे जो एथलेटिक्स में चैंपियन थे, और एथलेटिक्स में चैंपियन होने के होने के साथ साथ स्प्रिंट अर्थात 100 मीटर रेस के नेशनल लेवल के चैंपियन थे। और योग ऐसा बना कि एक बार दिल्ली के बाजार से गुजर रहे थे और पीछे से एक व्यक्ति दौड़े हुए आगे जा रहा था और पीछे से एक व्यक्ति आवाज़ दे रहा था, उसे पकड़िए, उसे मारिए। और सरदार जी ने जैसे ही उन वचनों को सुना तो वो जो एक यात्री जो आगे दौड़े चले जा रहा था उसके पीछे दौड़ते दौड़ते चले गए और दौड़ते दौड़ते यही भूल गए कि मुझे उसे पकड़ना है और उसे मारना है, क्योंकि पीछे वाले ने वो आवाज़ दी है। और यही कल्पना कर बैठे कि मैं पुनः रेस में आ चुका हूं और उसको तो पीछे छोड़ दिया और खुद आगे बढ़ गए। बस नव्वाणु यात्रा करते करते आपसे भी यही यात्रा तो आपने की। किन किन को यहाँ आनंद आया है? सही में आया है आनंद? और कितना चाहिए, कितना चाहिए? देखिए, सोच समझ कर बोलिएगा, क्योंकि जिनके सानिध्य में, जिनकी निश्रा में रहकर आपने आनंद प्राप्त किया है, उनकी सानिध्य, उनकी निश्रा में रहेंगे तो अनंत वाला आनंद भी आपको मिल जाएगा। अब बताइए, किसको अनंत वाला आनंद चाहिए? कल नान मंडेगी ही सही। जिन जिन को अनंत की यात्रा का अंत करना है और अनंत आनंद को प्राप्त करना है, सहज रूप से प्राप्त करना है, सहजानंदी बनना है, उनके लिए कल का दिन ओपन फॉर ऑल है, है ना हमारे सब? जितने हाथ खड़े थे, अब कल समझ आ जाएगा किन्ने विलिंगली हाथ खड़े किए हैं और किन्होंने दिखावे के लिए हाथ। किन किन को अब आनंद चाहिए कल के लिए, इसका रिजर्वेशन अभी कर लें चलिए, क्योंकि जो पहले आएगा वो पहले पाएगा। फिर कौन है? एक भी नहीं दिख रहा अब। तो उस सरदार जैसी हमारी हालत न हो जाए कि इतनी सुंदर आराधना करने के पश्चात जब पुनः हम लौटें तो वापस वही गति हमारी न हो जाए संसार की ओर, कि संसार से कुछ विरक्त हो जाए, हमारी पात्रता में हम कुछ विकास कर जाएं। इन ही शुभ भावनाओं के साथ जिन आज्ञा के विरुद्ध कुछ कहने में है तो मन वचन काय से मिच्छामि दुक्कड़म। साथ ही साथ परम पूज्य KHARTAR गच्छाचार्य नमियुन तीर्थ प्रणेता आचार्य भगवान श्रीमद जिन पीयूष सागर सूरी जी महाराज साहब का संदेश मोहन जी मनोज जी ने तो मंच से कह ही दिया है, परंतु मुझे भी उन्होंने कुछ ज्ञात करवाया था, वह बोलना मेरा औचित्य है। उसको ध्यान में रखते हुए सर्वप्रथम उपाध्याय भगवंतों को खूब खूब बधाई दी है, शुभकामनाएं दी हैं कि किस प्रकार से सुंदर तरीके से ऐसी सहजानंदी नव्वाणु यात्रा का आपने सुंदर निश्रा प्रदान कर कर आराधकों की आराधना में चार चांद लगाए हैं। ऐसे ही उत्तरोत्तर उत्तरोत्तर आप जिन शासन की प्रभावना करते करते अपनी आत्मा आराधना में भी आगे बढ़ें। साथ ही साथ जिन जिन साधु भगवंतों ने जितनी भी यात्रा की है, नव्वाणु यात्रा जिन्होंने कंप्लीट की है, उनको भी आचार्य भगवंत ने विशेष शुभकामनाएं प्रेषित की है। साध्वी जी भगवंतों को भी विशेष शुभकामनाएं प्रेषित की है। और जितने भी श्रावक श्राविकाएं यहाँ पर जिन्होंने भी आराधना की है, प्रत्येक को आचार्य भगवंत ने मुझे निवेदन किया है, कहा है कि उनको विशेष शुभकामनाएं दें कि ऐसी भीष्म स्थिति में, ऐसे तप में, ऐसी तपती हुई गर्मी में भी उन्होंने नव्वाणु छठ के साथ सात यात्रा, तेले के साथ ग्यारह यात्रा, और आज एक महानुभाव के तो पांच उपवास के साथ, आज जब मैं ऊपर गया था वो महानुभाव ऊपर मिले, पांच उपवास के साथ कितनी यात्रा मुझे पता नहीं, मगर तीस के ऊपर है। कोई एग्जैक्टली कोई बता पाएगा यहाँ? राहुल जी पारक धमतरी के हैं, पांच उपवास के साथ, आज छठा उपवास है। और कितनी यात्रा? थर्टी प्लस यात्रा उनकी है। कि कितना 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 सत्व लगता है ऐसी शुभ भावनाओं के साथ। और उनको जब मैं मिला था, मैं जब सेसावन उतर रहा था, वो वापस चढ़ रहे थे, तब भी उनके चेहरे पर प्रसन्नता देखते बन रही थी। तो ऐसे आराधकों को भी अनेक श अनेक श शुभकामना, साथ ही साथ अपनी मोक्ष की यात्रा में भी आप सभी आगे बढ़ें। और साथ ही साथ आचार्य भगवंत का इस वर्ष का वर्षावास अर्थात दो हज़ार तेईस संवत दो हज़ार अस्सी का वर्षावास तीर्थाधिराज शत्रुंजय तीर्थ में संपन्न होने जा रहा है। कि जिस प्रकार से अभी यहाँ पर जिन्होंने गिरनार की नव्वाणु कंप्लीट की है, उनके लिए पात्रता बढ़ाने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस वहाँ पर भी खुले रहेंगे। उनमें कि वर्षावास, वर्षावास के साथ पर्युषण महापर्व की आराधना और उसके पश्चात श्रमणत्व प्रदायक उपधान तप की आराधना की, जो कि प्रथम प्रवेश पाँच सितंबर दो हज़ार तेईस और द्वितीय प्रवेश सात सितंबर दो हज़ार तेईस को रहेगा।
और उपधान की भी माल आपके दिवाली के पूर्व ही रखी गई है कि आपके संसारिक व्यवस्थाओं को भी कहीं डिस्टर्ब नहीं किया, क्योंकि अब की बार वर्षावास में चतुर्मास 5 मास का है, सावन मास की अभिवृद्धि है और उसी को ध्यान में रखते हुए उपधान तप की आराधना है। और उसके पश्चात शत्रुंजय तीर्थ की नवाणु यात्रा का भी आयोजन है और यात्रा प्रारंभ होगी 29 नवंबर 2023 से और जिसकी माल महोत्सव होगी 27 नव-, दिसंबर 2023 को। और 27 नवंबर 2023 को ही की रत्नत्रय महोत्सव का आयोजन रहेगा, अर्थात 25, 26 और 27 दिसंबर के दिन। विशेष रूप से जिस गौरवशाली परंपरा के अंतर्गत, जिस गौरवशाली छत के नीचे आपको हमको आराधना करने का सौभाग्य मिला, ऐसे खरतरगच्छ की परंपरा को जो 1000 साल पूर्ण होने जा रहे हैं, ऐसे खरतरगच्छ गौरव वर्ष खरतरगच्छ सहस्राब्दी उत्सव के अंतर्गत 3 दिन का विराट महोत्सव का आयोजन रहेगा 25, 26, 27 दिसंबर 2023 को। और साथ ही साथ पूर्व में भी मुनि भगवान ने आ-, ज्ञात करवाया था और पुनः मैं आज ज्ञात करवा रहा हूँ उपाध्याय भगवान के श्री चरणों में हमारा निवेदन है और आचार्य भगवंत का भी निवेदन है एवं समस्त साध्वी जी भगवंत जो यहाँ पर विराजमान हैं, आचार्य भगवंत ने सभी से निवेदित किया है कि अपनी पावनकारी निश्रा प्रदान करने के लिए तीर्थाधिराज शत्रुंजय में वर्षावास हेतु निश्चित पधारने की मानसिकता रखें और यथा योग्य समय पर हमें, यथा योग्य समय पर जो कार्यकर्ता इत्यादि हैं कि सुपारस जी गोलछा अगर यहाँ पर हो तो सामने आ जाए खरतरगच्छ सहस्राब्दी महोत्सव के स-, संदर्भ में, एवं मनोज जी गोलछा कि जो भी इस महोत्सव से जुड़े हुए हैं वे आगे आपको इसकी भूमिका पुनः बताएंगे। परंतु इस आचार्य भगवंत के निवेदन को ध्यान में रखते हुए यथा योग्य आप निर्णय करें, ऐसी ही आपके श्री चरणों में मेरी ओर से वंदना अभ्यर्थना। जिन आज्ञा के विरुद्ध कुछ कहने में तो मन वचन का ऐसे मिच्छामि दुक्कड़म।
परती थया पराया।
हमें स्वनाथ सगा થયા।
સંયમ મારો શ્વાસ,
સંયમ પ્રભુનો અહેસાસ।
સંયમ મારો શ્વાસ,
સંયમ પ્રભુનો અહેસાસ।
પરથી થયા પરાયા, પરથી થયા પરાયા, અમે સ્વના સગા થયા. સંયમ મારો શ્વાસ, સંયમ પ્રભુનો અહેસાસ, સંયમ મારો શ્વાસ, સંયમ પ્રભુનો અહેસાસ.
समय की सीमा अपनी ओर भाग रही है। बहुत सारे अनाउंसमेंट, बहुत सारे कार्यक्रम हमारे शेष है, लेकिन समय को मर्यादा में देखते हुए, जैसे गुरुदेव ने कहा, अपने आप में गच्छ का परिचय और अपने आप में गौरव गौरवान्वित होने का एक, एक हजार वर्ष जो मनाया जा रहा है, परम पूज्य आचार्य भगवंत के निष्ठा में आदि शताब्दिक सौ साधु साध्वी से भी ज्यादा की निष्ठा में एक अद्भुत चतुर्मास उपद्यान तप नव्वाणु चौ-, सब कार्यक्रम पैदल संघ आदि होगा। तो सभी अपना मानस बना लेवे, ऐसा आप सबसे निवेदन करेंगे। यहाँ बैठे अनेक लोग जुड़े हैं, हम भी दोनों भाई जुड़े हुए हैं, ट्रस्ट जुड़ा हुआ है। आचार्य KHARTAR गच्छ आचार्य पीयूष सागर महाराज साहब का भी विशेष उपकार, हमारे जिन मंदिर जिन्होंने जिन प्रतिष्ठा करवाई, अंजन शलाका करवाई, ऐसे गुरुदेव के चरणों में शतमस्तक करते हैं। और विशेष रूप से अभी जैसे।